Next question. Question से the capacity of parallel plate condenser depends on, हमारे ऑप्शन हैं type of metal use, thickness of the plates, potential applied across the plates, चौथा है separation between the plates. Now इस केस में अगर हम बात करेंगे तो आपका जो अगर कैपेसिटर है, यहाँ पे आपने दो प्लेट्स ली हैं, एक को प्लस चार्ज दिया, एक को माइनस क्यू चार्ज दिया, और बीच में मान लीजिए उनके एक मटेरियल भरा हुआ है जिसकी वैल्यू के है, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, और इनके बीच में सेपरेशन डी है। नाउ इसका कैपेसिटेंस हम लिखते हैं epsilon naught A K divided by D. Now based on this हम यहाँ पे कह सकते हैं कि आपका जो कैपेसिटर है वो अगर चारों ऑप्शन एक एक करके यूज़ करें, एक एक करके उनको गो थ्रू करें, तो पहला कहता है type of metal use. Now इसमें इस कैपेसिटेंस में मेटल यूज़ का कोई लेना देना नहीं है, as long it is a metal हम उसको कहते हैं कि वो मेटल है और वो that can be use as capacitor plate, तो मेटल का टाइप से कोई फर्क नहीं है। थिकनेस ऑफ प्लेट से कोई लेना देना नहीं है, सेपरेशन का लेना देना है, बट थिकनेस ऑफ प्लेट से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। थर्ड ऑप्शन है potential applied across the plate. आपने अगर पोटेंशियल नहीं भी लगाया तो भी सिस्टम का इतना कैपेसिटेंस है। जिस प्रकार एक हम रेजिस्टेंस की बात करते हैं, उसको जब हम बिजली में लगाएंगे, पोटेंशियल डिफरेंस देंगे तो करंट आएगा, लेकिन अगर बिजली में नहीं भी लगाया तो भी उस मटेरियल का रेजिस्टेंस तो है। उसी प्रकार आपके कैपेसिटेंस का कैपेसिटेंस तो है, आ, तो उसमें पोटेंशियल लगाने की ज़रूरत नहीं है। चौथा ऑप्शन है separation between the plates. Now that will be the right answer. Alright, so based on this हम कह सकते हैं कि option number D would be the correct choice.